हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
खरगोश और कांटा चूहा। नर्मदा नदी के किनारे एक घना जंगल था। उसमें रहने वाले जानवर हमेशा झगड़ते रहते थे।
हम हमेशा झगड़ते हैं। हमारा कोई राजा नहीं है जो हमारा न्याय कर सके।
हाँ, हमारा एक राजा होना चाहिए।
लेकिन राजा बनेगा कौन?
फिर से झगड़ा शुरू हुआ।
मैं राजा बनूँगा।
अरे नहीं, मैं ही राजा बनूँगा।
राजा तो मुझे बनना चाहिए।
एक बूढ़ा लोमड़ी जो कुछ ही दिन पहले उस जंगल में आ बसा था, अपनी गुफा से गरजते हुए बाहर आया।
अरे ये शोर कैसा? बाहर जाके देखता हूँ।
जानवरों ने लोमड़ी को उनकी तरफ़ आते देखा।
क्यों न इस लोमड़ी को ही हम अपना राजा चुने?
ये ठीक रहेगा।
जब वो बूढ़ा लोमड़ी उनके पास आया,
हमें एक राजा की ज़रूरत है। क्या आप हमारा राजा बनना पसंद करेंगे?
क्या किस्मत है मेरी? मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा। मेरे बुरे दिन शायद खत्म हुए। मुझे कोई ऐतराज नहीं। देखो, मैं हिंसा का विरोधी हूँ। कोई भी बात पूरी तरह जानने के बाद ही अगर मुझे ज़रूरी लगा तो ही मैं अपराधी को मृत्युदंड दूँगा।
सभी जानवर प्रसन्न हुए।
महाराज, हिंसा के विरोधी तो हम भी हैं, लेकिन एक न्यायप्रिय राजा ही अपराधी को मार सकता है।
अच्छा तो ठीक है।
अगले ही दिन खरगोश और कांटा चूहा के बीच झगड़ा हो गया।
ये बिल मेरा है।
नहीं, ये मेरा है। मैंने इसे सबसे पहले देखा है।
तुमने देखा ठीक है, पर मेरे ही पिताजी ने इसे पहले बनवाया था।
तुम्हारे पिताजी ने बनाया तो क्या हुआ? उन्होंने इसे छोड़ दिया था।
अच्छा ये बात है तो हम राजा के पास चलते हैं।
न्याय मांगने के लिए दोनों बूढ़े लोमड़ी के पास गए।
महाराज, हमें न्याय चाहिए, न्याय।
क्यों? क्या हुआ?
दोनों जानवर एक साथ अपने झगड़े के बारे में लोमड़ी को बताने लगे।
अरे जरा रुको रुको। मैं बूढ़ा हूँ, कान से अच्छी तरह सुन नहीं पाता। जरा मेरे पास आकर कहो।
दोनों जानवर बिना हिचकिचाए लोमड़ी के पास गए। अगले ही पल लोमड़ी उन पर झपटा और उन्हें मारकर खा गया। अब सब जानवरों को अच्छा सबक मिल गया।
दोस्तों, हमें अपना न्याय खुद करना चाहिए। अजनबी पर विश्वास करके तो हम फंस गए।
अजनबी पर विश्वास करना उचित नहीं।